हेलो दोस्तों, मैं sanju gupta, इस video में आपका स्वागत है।
देखिए, आप जो ये LED bulb देख रहे हैं, ये 17 वाट का LED bulb है। खैर, ये 17 वाट, 10 वाट, 12 वाट से कोई लेना देना नहीं है। ये LED bulb क्या है कि जल नहीं रहा है। जब जल नहीं रहा है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है ये देखना होगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले इसके डिफ्यूज़र को खोल लेता हूँ। इसके डिफ्यूज़र को खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने इस LED bulb का डिफ्यूज़र खोल दिए हैं और यहाँ पर आप जो mcpcb देख रहे हैं इस LED bulb का, इस LED bulb का जो ये mcpcb है इसे मैंने चेक कर लिया है, ये बिल्कुल ओके है। तो इसका मतलब है कि इसका circuit से ही प्रॉब्लम है। तो मैं इसे पूरी तरह से खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने इस LED bulb से ये circuit को बाहर निकाल लिए हैं। इस circuit को आप ध्यान से देखिए, इसमें कोई भी कंपोनेंट आपको देखने से ख़राब नहीं लगेगा। देखिए, सब कुछ लग रहा है कि सही है। देखिए, ये जो आप एक रेजिस्टेंस देख रहे हैं ना, यहाँ पर लगा हुआ है, और देखिए दूसरा रेजिस्टेंस यहाँ पर इसके अंदर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए, इसके अंदर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस टूट कर फंसा हुआ है। तो ये रेजिस्टेंस यहाँ पर कैसे टूट कर फंसा हुआ ये मैं नहीं बता सकता, क्योंकि जब मैं खोल रहा था तो ये रेजिस्टेंस यहीं पर टूट कर था, या तो मुझसे ये टूट गया होगा या फिर ये पहले से टूटा हुआ होगा, मैं नहीं बता सकता ये वाला रेजिस्टेंस। तो देखिए, अभी तक मैं यहाँ से ये सोल्डर भी नहीं हटाया हूँ। तो एक रेजिस्टेंस इधर में रहता है और दूसरा रेजिस्टेंस तो ये है ही। तो जो इधर वाला रेजिस्टेंस था वो इसके अंदर फंसा हुआ है टूट कर। तो अब मुझे देखिए, आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मुझे एक नया रेजिस्टेंस लगाना होगा। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक नया रेजिस्टेंस ले लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पर जो ये रेजिस्टेंस है, इस वैल्यू का अगर आपको रेजिस्टेंस नहीं मिलता है तो आप इसके जगह पर 10 ओम्स से लेकर 82 ओम्स के बीच का कोई भी रेजिस्टेंस लगा देंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। देखिए, मैंने यहाँ पर नया रेजिस्टेंस लगा दिए हैं। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, देखिए इसके अंदर जो रेजिस्टेंस ये वाला फंसा हुआ है, इस रेजिस्टेंस को पहले मैं बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, इसके अंदर जो रेजिस्टेंस फंसा हुआ था उस रेजिस्टेंस को मैंने निकाल दिए हैं। ये देखिए, मेरे हाथ में ये रेजिस्टेंस है। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए क्या करूँगा मैं, यहाँ पर जो circuit में मैं अभी रेजिस्टेंस लगा दिया हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेजिस्टेंस लग चुका है। तो अब इस mcpcb को चेक करूँगा कि यहाँ पर और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसे नेगेटिव पॉजिटिव देखकर जोड़ दूंगा। जोड़ने के बाद मैं इसमें श्री लाइन दूंगा और देखूंगा कि ये mcpcb जलता है या नहीं। तो मैं इसे जोड़ लेता हूँ, जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ।
देखिए मैंने circuit के दोनों वायर को, देखिए ये वाला ये वाला जो दोनों वायर है यहाँ पर मैंने mcpcb के साथ इसे जोड़ दिए। रेड वाले वायर को देखिए पॉजिटिव में जोड़ दिए, ब्लैक वाले वायर को नेगेटिव में जोड़ दिए हैं। और आप यहाँ पर देखिए ये जो दोनों वायर यहाँ पर देख रहे हैं सप्लाई लाइन का, ये सीरीज लाइन का वायर है। तो मैं इसमें सीरीज लाइन देकर देखूंगा कि ये जलता है या नहीं। अगर ये वाला mcpcb जल जाता है तो समझ लेंगे कि ये वाला ही रेजिस्टेंस ख़राब था, जिसके कारण ये प्रॉब्लम हो रहा था कि LED bulb नहीं जल रहा था। अगर ऐसा होगा, मान लेते हैं कि ये mcpcb नहीं जलेगा, ये वाला mcpcb नहीं जलेगा, तो इसका मतलब ये है कि इस circuit में कहीं ना कहीं और प्रॉब्लम है जिसे मुझे देखना पड़ेगा। तो देखते हैं, पहले इसमें सीरी लाइन देते हैं और देखते हैं ये जलता है या नहीं। तो देखिए मैं इसमें सीरी लाइन दे रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिए ये बिल्कुल सही जल रहा है। इसका मतलब यही है कि इसमें जो प्रॉब्लम था वो रेजिस्टेंस के कारण ही था। हो सकता है कि ये bulb किसी से गिर गया होगा, जिसके कारण ये जो रेजिस्टेंस है ये टूट गया और ये LED bulb नहीं जल रहा था। तो आप अच्छी तरह से समझ ही गए होंगे कि इस रेजिस्टेंस के टूटने के कारण ये LED bulb नहीं जल रहा था। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसे अच्छी तरह से फिट कर लेता हूँ। फिट करने के बाद आपको इसे जलाकर दिखाता हूँ। देखिए मैंने इस LED bulb को अच्छी तरह से फिट कर दिए हैं। अब मैं आपको ये LED bulb जलाकर दिखाता हूँ। तो मैं इसे देखिए यहाँ पर इसे होल्डर में लगा देता हूँ और ये देखिए, ये देखिए ये बिल्कुल सही जल रहा है। अब इसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों, सभी रिश्तेदारों को शेयर जरूर करें, ताकि उन सभी लोगों को इस वीडियो से कुछ सीखने को मिल जाए।